हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं WORLD REPORT। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जुड़ रहे हैं। बता दें जितने भी आशा कार्यकर्ता, आंगनवाड़ी सेविका, आशा फैसिलिटेटर, वैक्सीन कुरियर, ममता दीदी, जीविका दीदी, तमाम महिला कर्मचारियों के साथ साथ एएनएम और एनएचएम कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खबर के साथ साथ बहुत अच्छी खबर है। सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि आज यानी कि तेरह दो दो हज़ार चौबीस को आज दूसरा दिन जो है बिहार बजट हो रहा है। और आपको बता दें कि बजट 2024-25 से आप लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। इसीलिए हम आपको बता रहे हैं क्योंकि विधानसभा से आप लोगों की बात उठ करके संसद तक पहुंच चुकी है। और बिहार में क्योंकि डबल इंजन की सरकार है, यानी कि बीजेपी यानी कि एनडीए की सरकार अभी बिहार में है और संसद में स्मृति ईरानी ने इस बात को लेकर के जाहिर किया है। इसीलिए आप लोगों को बता रहे हैं कि आप लोग जितने भी आशा कार्यकर्ता, आंगनवाड़ी सेविका, आशा फैसिलिटेटर, वैक्सीन कुरियर, ममता दीदी, जीविका दीदी, तमाम महिला कर्मचारियों के साथ साथ एएनएम और एनएचएम कर्मचारियों को तोहफा मिल सकता है। लगातार आप लोगों को बता रहे हैं क्योंकि हमारी जो सहयोगी टीम है लगातार विधानसभा के पास है और वहां से तमाम जानकारी इकट्ठा कर रहे हैं। क्योंकि आपको बता दें वहां से तमाम मंत्रियों का आवागमन जाना आना होता है, तो उन्होंने जो हमको जानकारी दी है कि आप लोगों के हितों में, क्योंकि सरकार का यही एजेंडा था और पॉलिसी था कि 2024-25 में तमाम वर्ग के samvida कर्मचारियों के साथ साथ जितने भी आशा कार्यकर्ता, आंगनवाड़ी सेविका, आशा फैसिलिटेटर, वैक्सीन कुरियर, ममता दीदी, जीविका दीदी, तमाम महिला कर्मचारियों के साथ एएनएम और एनएचएम के जितने भी कर्मचारी हैं उन सभी को तोहफा देने का काम करेंगे। मतलब कि उचित वेतन यानी कि अठारह हजार रुपए के समथिंग। आप लोगों की मांग छब्बीस हजार थी, लेकिन आप लोगों को अठारह हजार रुपए की जो उचित वेतन है, अभी के समय में उचित वेतन नहीं कह सकते हैं, लेकिन मान करके चलिए कि इतना भी अगर केंद्र सरकार और राज्य सरकार मिला करके आप लोगों को देने का काम करती है तो बहुत बड़ी जो है बात हो जाएगी। ना सिर्फ आप लोगों को सिर्फ उचित वेतन चाहिए, आप लोगों को न्यू पेंशन स्कीम भी चाहिए, मेडिक्लेम पॉलिसी के साथ साथ एक्सीडेंटल इंश्योरेंस भी चाहिए, सप्ताह में आप लोगों को कम से कम एक दिन की छुट्टी चाहिए, राष्ट्रीय जो छुट्टी अलॉटेड होती है वो भी आप लोगों को कैलेंडर के हिसाब से मिले, यहाँ तक कि प्रोविडेंट फंड, ईपीएफओ, ईएसआई और अनुकंपा सहित रिटायरमेंट की फैसिलिटी आप लोगों को सरकार दे, इसको लेकर के लगातार आवाज उठाते रहे हैं। और आप लोगों को बता दें कि आप लोगों के हितों में बहुत बड़ी खुशखबरी आने वाली है, क्योंकि आप लोगों को लगातार प्रूफ के साथ दिखाते रहे हैं कि किस तरह से आप लोगों की मांग को जोरों शोरों से उठाया जाता है। लगातार आप लोगों को बता दें कि पत्र में उन्होंने क्या कुछ लिखा है, आप लोगों को तमाम जानकारी आज की इस खबर में हम देने वाले हैं। क्योंकि देखिए बहुत सारे ऐसे एएनएम कर्मचारी हैं जिनको गृह जिला छोड़ करके दूसरे जिला में अपॉइंट किया गया है। अब उनको उसने ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये की जो राशि मिलती है, जो उनको सैलरी मिलती है, उसमें उनका घर चले, वो अपना खर्च उठाएँ या फिर वो जहाँ रहती है वहाँ का एक्सपेंस उठाए, इसको लेकर के उन लोगों को ट्रांसफ़र अपने गृह जिला में करे, इसको भी लेकर के भी जो लगातार हम लोगों की आवाज़ उठती रही है। और आप लोगों को बता दें कि बंध्याकरण की नई तकनीक इंटरवल आईसीडी लगवाने के लिए महिलाओं को उत्प्रेरित करने पर आशा कार्यकर्ताओं को अभी कोई प्रोत्साहन राशि नहीं दी जा रही थी। इस मद में एक सौ रुपये प्रति लाभार्थी दिया जाना चाहिए। मातृ स्वास्थ्य के तहत आशा को ग्रामीण क्षेत्रों में 600 व शहरी क्षेत्रों में 400 रुपये दिए जा रहे थे। 2013 में से इसमें कोई भी वृद्धि नहीं की गई है। नियमित टीकाकरण, शिशु स्वास्थ्य कार्यक्रम, रूटीन एंड रेकरिंग एक्टिविटीज के तहत भी राशि में वृद्धि की जानी चाहिए थी, लेकिन अभी तक उसमें कोई भी वृद्धि नहीं की गई है, जिसको लेकर के जो है आप लोगों की बात संसद से उठ करके जो है लगातार जो महिला बाल विकास मंत्री हैं स्मृति ईरानी ने स्पष्ट रूप से कह दिया है, और मोदी जो प्रधानमंत्री है उन्होंने भी कहा है कि ये मोदी की गारंटी है कि तमाम आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी सेविका, आशा फैसिलिटेटर, वैक्सीन कुरियर, ममता दीदी, जीविका दीदी, तमाम महिला कर्मचारियों के साथ साथ एएनएम और एनएचएम के जितने भी कर्मचारी हैं उन सभी को भारी मात्रा में सरकार जब आयुष्मान कार्ड दे सकती है, एक एक आशा, एक एक आंगनबाड़ी सेविकाओं को, जो कि पाँच लाख का होता है, तो उन लोगों को, आप लोगों को सरकार अठारह हजार रुपये, लेकिन आपको बता दें कि दस हजार रुपये की एक्सपेंस केंद्र सरकार उठाएगी, बाकी जो होगी फोर्टी परसेंट में आप लोगों के जो भी कमीशन बनते हैं, आप लोगों के जो भी आ, मतलब इंसेंटिव बनते हैं उसको लेकर के और राज्य सरकार उसमें कुछ अपने तरफ से मिला करके आप लोगों को आठ हज़ार से आठ हज़ार के करीब जो है लेकर के देगी, जिससे आप लोगों का कुल सैलरी, कुल मानदेय आप लोगों को हो जाएगा अठारह हजार रुपया, जिसको लेकर के लगातार तमाम मीडिया ब्रीफिंग, तमाम मंत्री, तमाम जितने भी कर्मचारी हैं उन सभी के हितों में जो लगातार हम लोग आवाज़ उठाते रहे हैं उसकी किफायती देखने को मिल रहा है। हमने आपको कल भी दिखाया था कि आप लोगों के हितों में किस तरह से ऐलान किया जा रहा था, उसकी भी खबर हमने आपको दिखाया है, किस तरह से आप लोगों की मांग विधानसभा से लेकर के संसद तक उठाई गई है, वो भी हम आप लोगों को दिखाए हैं। तो जो भी बातें होती है एकदम सटीक जानकारी जो आती है वही आप लोगों के साथ शेयर होती है और सूत्र से जानकारी जो मिलती है वही आप लोगों को बताते हैं। बता दें कि आज जो विधा जो बिहार बजट है 2024-25 बिहार बजट जो आज हो रही है दो बजे से शुरू होने वाली है और तमाम वर्ग के कर्मचारी आस लगाए बैठे हुए हैं कि शायद हमारे हितों में भी सरकार कुछ ऐलान कर दे, जिससे हम लोगों की जो रोजमर्रे की जिंदगी है वो वापस से अपने पटरी पर समानांतर जो है अच्छे तरीके से चलने लगे। इसको लेकर के तमाम कर्मचारी आस में बैठे हुए हैं और लगातार आप लोगों को हमारे सहयोगी टीम वहां से जुड़े हुए हैं और जो भी खबरें आती है आप लोगों को हम पल पल की अपडेट खबर से जो है देते रहते हैं। तो लगातार आप लोगों को बता दें कि जितने भी आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी सेविका, आशा फैसिलिटेटर, वैक्सीन कुरियर, ममता दीदी, जीविका दीदी, तमाम महिला कर्मचारियों के साथ साथ एएनएम और एनएचएम के कर्मचारी हैं, उन सभी के हितों से लगातार सरकार से एक ही मांग करते रहे हैं कि अगर सरकार को फिर से 2024-25 में अगर सत्ता में बने रहना है तो सरकार जितने भी कर्मचारी हैं उन सभी को उचित वेतन, यानी कि मौजूदा समय के बिहार बजट के हिसाब से जो बिहार की महंगाई है, जो देश की महंगाई है, उसको वित्त रहित में उसको देखते हुए सरकार उस उन सभी को उचित वेतन यानी कि कम से कम अठारह हजार रुपये महीना दे, एनपीएस का लाभ दे, मेडिक्लेम पॉलिसी दे, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस दे, सप्ताह में छुट्टी दे, राष्ट्रीय छुट्टी दे, भविष्य निधि दे, ईएसआई दे, अनुकंपा दे। तो देखिए जितने भी महिला कर्मचारी हैं उन सभी को एक चीज बता दे कि सरकार की जो नई पॉलिसी है आप लोगों के हितों के लिए है, क्योंकि जब आप लोगों ने कोरोना समय में किस तरह से देश को कदम से कदम मिला करके आगे बढ़ाया, आप लोग एक समाज सुधारक हैं, समाज का निर्माण करते हैं, कहीं ना कहीं बच्चे को जो पोलियो इन सब चीज़ों से मुक्त करवाने में आप लोगों के बहुत बड़ा जो है योगदान है। इसको लेकर के डब्ल्यू एच ओ ने आप लोगों के हितों में भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट्स और प्रेज किया था, जिसके बाद भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अपने नेतृत्व से उन्होंने आप लोगों के हितों में ऐलान किया था और लगातार वो आप लोगों के हितों में संशय बना करके रखे हुए हैं कि आप लोगों को जो मौजूदा समय में मिलता है वो कुछ नहीं मिलता है, जिसको लेकर के जिन जिन राज्य में बीजेपी की सरकार है उन राज्यों के कर्मचारियों को सरकार हमें जो लगता है कि पहले से ध्यान दे करके और तमाम कर्मचारियों को एक गुट बना करके काम कर रहे हैं और लगातार जो है सरकार, केंद्र सरकार जो है आप सभी को लेकर के तमाम जानकारियों के साथ बने रहते हैं और आप लोगों के हितों में ऐलान पर ऐलान करते रहते हैं। तो लगातार आप लोग बने रहे, तमाम खबरों के साथ बने रहेंगे। बिहार बजट सत्र अभी शुरू हुआ है तो लगातार आप लोग बने रहे, क्या कुछ खबरें आती है तो आप लोगों को अपडेट करते रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए।